तो वह सवाल कर सकते हैं हाँ नमस्कार मेरा सवाल यह है कि मैं दवाई दुकान है और दवाई दुकान के बगल में मैंने दो दपके को आपस में लड़ते हुए देखा जिसमें कि एक ब्रेलवी समाज और एक देवन्दी समाज था तो ब्रेल भी करते हैं कि देवंदी लोग सही नहीं है और ब्रेल भी सही है तो इसका बुनियात क्या है जर क्या है मुझे उसकी जन करी चाहिए सवाल थोड़ा डिफिकल्ट है भाई साब ने कोई डिफिकल्ट सवाल का है लेकिन जवाब बहुत आसान है जिसके करना आपका विरूत भी हुआ थैसे का बितरी व्रावं बिचान बात a जो करते हैं खारण में वह बता है ुनमान जगड़ औरविलिए इसमें से सउन वो बोलते क्या err सई हूँ और मुझे गलत है बाई-स अब ये देवबंदी लफ़ dawn Biraz कहले है जो तो देवबन से फारग हो सो देवबंदी कहते है जो बरेलिय जगा है बरेलिय से फारग होते हैं तो बरेलिय कहते हैं कुन से ये वो मुसल्मान से ये जो कुरान पर عمل करता है जो कुरान और सही खदीष पर अमल करता है चाए देव बन्दी हो, भरेहली हो, नदिवी हो, मद्नी हो कोई भी हो किh दे भी हंदुस्तान ही हो, अमिरिकेन हो, साउदी हो जो कुरान के पिएघाम पर अमल करे जो अल्ला ने फर्माया उसके अपर अमल करे और अल्ला के रसूल के सही हदिस पर अमल करे वो सही है इसलिए जानने के लिए कौन सही है आपको कुरान मज़ी तो तर्जुमे से पढ़ने पढ़ेंगा अगर कुरान मज़ी तर्जुमे से नहीं पढ़ेंगे तो मुश्किल है जानने के लिए कौन सही है कोई गलत है तो मेरे तक्रीर की बुनियात थी ये सवाल मुश्किल था जवाब उतासा ने जो खुरान पे अमल करे और अल्ला के रसुल की सही अधिस पे अमल करे वो लोग सही है आपका दूसरा सवाल यही लोग ने यही लोग ने आप पे तनकीत की बाई साब दूसरा सवाल मेरा सुन लिए बाई साब मेरा जवाब तो पहला सुनो न आप में बोले का लोग तनकीत करते है एक उसूल है कि जो भी मशूर है जो भी मशूर है उसके ओपर लोग तन्कीद करेंगे दुनिया में सबसे बहतरी इनसान कौन दुनिया में सबसे मशूर इनसान कौन आदम अले सली के आज तक के हिस्ट्री में सब मानते हैं के सबसे बहतरी इनसान में ना ही मुसल्मान गेर मुसल्मान भी कहते हैं अगर आप किताब पढ़ेगे माइकेल एचाट की 100 Most Influential People in History सव सबसे ज़्यादा Influential दुनिया में नमबर वन पे वो कहते हैं मुहमद ص. अब जानते हैं सबसे ज़्यादा किताबे अगर कोई इनसान के खिलाब लिखी गई है वो ही मुहमद ص. अब जैसे नेक आदमी अच्छे आदमी के बारे में लोग ने सेकड़ों हजारों किताब लिखी है तो मैं तो नाचीज हूँ मैं तो मुकाबले में हुईने उनके और लोग खिलाफ कब लिखते मिसाल की तो महमद ص. अब जब पेगाम पोचा है अपना तो उस वक्त कई लोग थे जिनके जाती जिन्दगी पे फ़वरां असर होने लगा जाती जिन्दगी पे असर होने लगा कुछ लोग की जिन्दगी सुदर गए इन लोग तो माशालला इमान ले क्या है कुछ लोग का जो कर रहे थे उनका नुक्सान होने लगा जो लोग करान के बाद नहीं माने तो उनका नुक्सान होने लगा तो जो लोग का नुक्सान होने लगा वो लोग खिलाब बात करने लगे तो आप देखींगे जो भी मशूर इनसान है मैंने कहता हूँ मैं मशूर हूँ मैं तो बात करना भी नहीं जानता था बच्पन से अकलाता था बात करते करते अल्ला के राम में दावत देने के वज़े से अल्ला ताला ने इस मकाम पे बुचा आया ना है मैं अपने आपको आलिम कहता हूँ मैं तो तालिब इल्म कहता हूँ अपने आपको मैं इनसानों गल्टी कर सकता हूँ गलत है तो आपके बोलो तो मैं इनसानों गल्टी कर सकता हूँ अगर कुछ गलत कहता हूँ इसलिए सवाल जवाप का सेशन होता है लेकिन जो लोग मुझे गलत साबित नहीं कर सकते तो ढूनते है कुछ चीज़ को पकड़े जिसको तोड़ मरूर के पेश करे लोग के सामने मेरे बारे में गलत से मी पेश करे मैं जानता हूँ यहां के और्गिनेजेद ने कहा कि एक वीडियो क्लिप वीडियो क्लिप लोग आम कर रहे थे इसमें क्याहिए कि जाकर बाई कहते हैं कि महमत से मांगना हराम है महमत से मांगना हराम है अभी मैं जब कुरान को छोड़के वेश से थाबिद कर रहा हूं मुम्मद सुल्ण सुल्ण को मानना चाहिए तो क्या ये शक्स कह सकता है कि हुम्मद सुल्ण सुल्ण को मानना आराम है इसमें दो चीज़ हो सकती है ये वीडियो क्लिफिंग की रेकॉ helping कोई पीस टीवी पाहिए नहीं जब मैं तक्रीर करता हूं बात करते हैं कोई भी recording करते रहते है हो सकता है कि स्लिप आफ दे टंग है क्या है सबकते लिसान यह हो सकता है किसी ने तोड मरॉन के पेश किया है और तोड़ो मरन कर प्यूश करना बहुत असान में उसको गमिषाओ पोचूँगा मुसलमान से के जोर्च बुश कैसे इन्सान है उपने और जौर्च बुश अच्छे इंसान नहीं है मैं नहीं को काट दूँगा लगेंगा जोर्च बुश अच्छे इंसान है उसको खुद को में दिखाूँगा, अपने का, नहींने, हो सकता है सबकते लिसाने, हो सकते है slip of the tongue, वो slip of the tongue नहीं है, उसने कहा कि अच्छे इंसान नहीं है, नहीं को काटा जोड़ दिया अच्छे इंसाने, अब समझ रहे हैं, वो असान है, मीडिया, तेकन्नोलोजी, तो इ जाकिर भाई बिल्लादिन का साथ दे रहें तरे कब साथ दिया अब यूट्यूप पर जाएगे तो आपको क्लिपिंग मिलेंगी ञाकिर मस्जhos से जूते चोरी कर रहा है जाकिर मस्जिद से जूते चोरी कर रहा है अभी कोई आदमी सुट पेंगे मेरे जाभी शिर्वानी पेंगे माशालला सुट पेंगे एक्टिंग करके तो ये लोग अगर खुलम खुला सामने आके इस सवाल का मौका आम तोर पे मख़भी तक्रिभी खुला पूछने का किसको मौका का रहता है होता तो छिट से मैं पसंद करता हूँ हूँ भूहु पूचँ हो पूछ भूजा मैं मैं इनसित कर आउ Гल्दी कर तो बहूँ cleanse i करूँगा तो मैं माफ करना बैए इसनigation म Hello आ मैं कभी काव इन्हें मालिम हूँ अगर मेरे तक्रियमे कुछ गल्टी है तो आपके बोसकते हैं जाकिर बैब आप जो कुरान के हवाला जे घलत है आइसे मानिने अगर सभी होंगा तो मैं कहुंगा भै सभी आपको गलत फ़ह मियें अगर मैं गलत पहूँ तो बोलूगा गल् तो मैं कोशिश कर रहा हूँ कि अल्ला सुभान ताला का पेगाम पेश करू लोगों को कुरान के गरीब लिखे आओ साही हदीथ के गरीब लिखे आओ जो लोग चाहते हैं कि इनसान कुरान के गरीब ना आए साही हदीथ के गरीब ने आए तो वो लोग ऐसे हरकत कर रहे इसलिए माशालला माशालला क्या हो रहा है कि लोग मेरे तक्रीड सुनके अलहम्दलिल्ला इस नाचीस के जर्य हजारों लोग लाखों लोग कुरान मजीद के करीब आ रहे हैं वो लोग जिनको पसंद नहीं है कि मुसल्मान कुरान के और करीब आए साही हदिस के करीब आए वो लोग को परिशानी हो रही है और वो लोग तोड मुडोड के पेश कर रहे मीडिया में अभी कोई भी इनसान जो जरा भी बुद्दी रखता है जब मैं कुरान और हदिस के इलावा बाइबल के जरीए थाबित करता हूँ कि मुम्मद सुल्ण में मानना चाहिए वेद के जरीए थाबित करता हूँ क्या वो इनसान बोल सकता है कि मुम्मद सुल्ण को मानना हराम है अभी आगे मैं क्या मुम्मद सुल्ण को मानना हराम है अब यह लेगे तो बताएक जाकिर वारिने के मंभद से Allusions को मानना हराम है अभी क्या करेंगे यह मेरा लवज जो है न तीरेफं़ यह पेश करेंगे तोर पे कुरान में लिखाओ है कि नमाज मत पढ़ो कुराण के आयत है कुराण के आयत है सुरह निसा में सूजार 4 आयत 43 में के नमाज मत पड़ो पूरी आयते नमाज मत पड़ो नशे की आलत में नमाज मत पड़ो नशे की आलत में तो उस तरीके सा अगर मैं जवाब दे रहा हूँ अभी ये क्लिपिंग लेंगे तो को होत जाकिर ने कहा कि محمد ﷺ में मानना हराम है क्या कॉंटेक्स में अगर मैं आपके सवाल का जवाब दे रहा हूँ और आपके सवाल को दोराता हूँ कि मحمد ﷺ को मानना हराम है दोराता हूँ तो वो लेके बताएंगे दोको जाकिर ने कहा है कि मحمد ﷺ को मानना हराम है तो ऐसी चीजे करना बहुत आसान है मेरा मकसद है के लोगों को अल्ला के खरीब लेका है अल्ला के रसूल के पैगाम के खरीब लेका है और लोगों को अल्हम्दुलिल्ला सही रास्ते पे लेका है ताके वो निजात पाएंगे दुन्या और आखरत में Hope Dancer is a question मैंसाब और कुछ सवाल है आपका जी दूसरा सवाल है मेरा तीसरा तीसरा नहीं दूसरा तीसरा भाई साब ठीक है ठीक है ये तीसरा सवाल है के ब्रेली समाज के लोग सुबह सवेरे के साहिम में या नभी सलाम अलेका पढ़ते हैं और असर के वाग जबके देवन्दी समाज में ऐसा नहीं होता है वो लोग इसलाम का प्रचार्द करते हैं वो लोग या नभी सलाम अलेका नहीं करते हैं कारण भाई साब का सवाल है कि कुछ लोग या नभी सलाम अलेकुम कहते हैं कुछ लोग नहीं कहते हैं क्या कारण है जैसा मैंने का भाई साब आपके सारे सवाल का एक जवाब दे तो आसान जवाब कि जो कुरान से मिलता है वो सही है जो कुरान से टकराता है वो गलत है तो जो भी अगर आपको सवाल पूछे भाई साब पूछो भाई कुरान का खुंसा हवाला है आपका सवाल है? आपको एक मास्टर की देता हो, मास्टर की समझे? बाईसब मास्टर की सारे ताले को खोलने वाली चाबी मास्टर की कोई भी कुछ बोले कुल हाथ उबुनानकुम इनकों तुम सवाधिक नहीं रखको आप अपना सुबूत पेश करो अगर आप सच्चे हो तो अगर कोई भी मुसल्मान कुछ कहे तो वो वो सबूत क्या है कुरान से पेश करो कुरान से हैं तो सभी हदीश से पेश करो हदीश सभी है कि करो अगर सभी हदीश से मिलता है कुरान से मिलता है तो सभी है तो कोई भी कुछ भी सवाल करे उनसे पूचो कुल हातु बुरान अकूम आप अपना सबूत पेश करो बुरान पेश करो अगर आप सच्छे मैं आपसे सवाल पूछना चाता हूँ आपने इतने सवाल पूछे मुझे आपने का इसलाम का मुझाला किया है नहीं किया Χ? अब इतने सहोर इस्लमÏ के वरे में क्यों ऊदिए? बगल में मुस्लिम का दुकान है तो जानकाड़ी मिलते रहता है हाँ तो मुस्लिम की दुकान बगल में है बगल के मुस्लिम आपको भेजा होंगा यह पुछने के लिए नहीं नहीं गलत बात है आप पुछना चाहते हैं तो भाइसाब आप इतनी तहकी कर रहें बरेल्वी आप कुरान को तर्जुमे से क्यों नहीं पड़ते वह बात नहीं आज बहुत चला था दो ही गुट में बिल्कुल सब्सक्राइब सुन रहा था हाँ तो जवाब मिलके आपको ना के कुरान मजी सबसे बहतरीन किताबे जानने के लिए क्या हक है क्या गलत है समझे अपना तो मेरी धरकौस से आप से भाई साब कि आप कुरान मजीद का सर्जुमा पढ़िए आपको डाइरेक्ट सही चीज़ मिलेंगी ना बगल वाले से पूछिए ना अपने बगल के मुसलमान से पूछिए डाइरेक्ट कुरान मजीद का सर्जुमा पढ़िए जानते हिंदी में पढ़िये